हेलो बच्चों, ये जेईई मेन 2023 का क्वेश्चन है, थर्टी फर्स्ट, तीस जनवरी शिफ्ट वन का। देखिए क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, वेव ऑप्टिक्स का क्वेश्चन है ये। In Young's double slit experiment two slits S1 and S2 are d distance apart. The separation from slits is, uh, the separation from slits to screen is d. Now if two transparent slabs of equal thickness 0.1 mm but refractive index 1.51, 1.55 are introduced in path of beam lambda 4000 angstrom from S1 and S2 respectively, the central bright fringe spot will shifted by the number of fringes. ठीक है, अब बोल रहा है कि यहाँ पर जो सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज है ना वो शिफ्ट हो जाएगा, बट कितने नंबर से शिफ्ट होगा, कितने नंबर ऑफ फ्रिंजेस शिफ्ट होंगे। मतलब सिंपल आप ये समझ लो कि आपको नंबर ऑफ फ्रिंजेस निकालने हैं कि नंबर ऑफ फ्रिंजेस कितने शिफ्ट यहाँ पर हो रहे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट समझाऊं कि ये शिफ्ट होते क्यों हैं, है ना। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट नहीं समझना है तो आप इसको स्किप करके डायरेक्ट सॉल्यूशन पे चले जा सकते हैं। ठीक है, बट अगर समझेंगे तो आपको बहुत फायदा मिलेगा इससे। ओके, देखिए यहाँ पर क्या बोला जाता है, ऑप्टिकल पाथ लेंथ एक डिफाइन किया जाता है, है ना। मान लीजिए बोला जाता है ऑप्टिकल पाथ लेंथ में कि कोई भी मतलब, इसमें ऑप्टिकल पाथ लेंथ बोला जाता है कि लाइट जो है ना जितना डिस्टेंस मतलब सेम टाइम में, मतलब जितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगा किसी भी मीडियम में उतना ही डिस्टेंस अगर एयर में ट्रैवल करता है तो उस एयर वाले डिस्टेंस को बोला जाता है ऑप्टिकल पाथ लेंथ। ठीक है, मान लीजिए यहाँ पर पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस इसने ट्रैवल किया डी वन, ठीक है, ओके, टाइम टी वन मैंने, और यहाँ पर एक बीच में डाल दिया मीडियम, ठीक है, तो मीडियम डाल देने से और यहाँ पर डिस्टेंस बोल दिया कि या थिकनेस बोल दिया कि इसका डी है, ओके, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है। तो हम लोग जानते हैं कि जैसे मीडियम में एंटर करेगा स्पीड ऑफ जो लाइट होगा वो क्या हो जाएगा, सी बाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, भाई डिक्रीज करता है ना, तो सी बाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो जाएगा। ठीक है, तो अब अगर यहाँ पर टाइम लिखेंगे आप कि ठीक है इसको कितना टाइम लगा है किसमें ट्रैवल करने में, इस स्लैब के अंदर, तो आप क्या लिखेंगे, डी अपॉन वी लिखेंगे। और यहाँ पहले वाले में क्या लिखते हैं आप, डी वन अपॉन सी लिखते हैं, क्योंकि यहाँ पूरा एयर है तो एयर में तो स्पीड सी रहेगा। ठीक है, मीडियम में चेंज होगा ना, जो कि मैंने वी लिख दिया, तो यहाँ पे आप D upon C by mu लिखते हैं, क्योंकि we is equal to क्या है, सी बाई म्यू, तो यहाँ से mu into D by C. अब बोला है, जैसे कि मैंने आपको डिफाइन किया अभी ऑप्टिकल पाथ लेंथ के बारे में कि ऑप्टिकल पाथ लेंथ क्या होता है, तो ऑप्टिकल पाथ लेंथ बोला जाता है कि ये मतलब सेम टाइम में जितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगा ये एयर में, ठीक है, उसी टाइम में जो ये ट्रैवल करेगा मीडियम में, ठीक है, तो जो एयर वाला डिस्टेंस है ना उसको क्या बोलते हैं हम लोग, ऑप्टिकल पाथ लेंथ। जैसे आप फॉर एग्जांपल आप खुद सोचिए कि सेम टाइम, जैसे मैं बोलूं कि क्या T one is equal to T two होगा, तो यहाँ से d one by C is equal to क्या मिलेगा, mu into D by C, मतलब D one is equal to क्या आ गया, म्यू डी। मतलब अगर टाइम सेम रखना है तो लाइट को, अगर टाइम सेम रखना है तो लाइट को क्या करना पड़ेगा, एयर में ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे स्पीड कम हो गया ना, स्पीड कम हो गया तो स्लो हो जाएगा, स्लो हो जाएगा तो टाइम ज़्यादा लगेगा इसको, है ना। तो टाइम ज़्यादा लगेगा तो यहाँ पर भी टाइम ज़्यादा लगे, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसको डिस्टेंस ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ेगा, इसलिए जो डी वन है ना वो म्यू डी के बराबर हो जाएगा, और इसी म्यू डी को बोलते हैं हम लोग क्या, ऑप्टिकल पाथ लेंथ, ठीक है। तो अब इन दोनों में एयर और इसमें पाथ डिफरेंस कितना आएगा, तो यहाँ पे जो ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस आएगा वो आएगा म्यू डी माइनस डी, मतलब एयर में कितना एक्स्ट्रा डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ रहा है इसको, mu minus one into D, ठीक है। इसको बोलते हैं हम ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस, ठीक है, या फिर पाथ डिफरेंस, ठीक है, क्लियर हो गया। अब देखिए, अब यहाँ पर होता क्या है कि जब हम वाई डी ए सी देखते हैं तो वाई डी ए सी में यहाँ पर एक स्लिट, मतलब दो स्लिट हो गए यहाँ पर, ठीक है, और ये स्क्रीन हो गया, ठीक। अब ये हो गया मिड पॉइंट, है ना। तो वैसे तो मिड पॉइंट पे पाथ डिफरेंस क्या होता है, जीरो होता है, जैसा कि हम जानते हैं कि भाई मिड पॉइंट पे पाथ डिफरेंस जीरो होगा। बट यहाँ पर अगर हम देखें मिड पॉइंट पे पाथ डिफरेंस जीरो हो गया, बट अगर हम इधर देखें तो जैसे ही आप मान लीजिए इस वाले में, ये S1 वाले पाथ में जैसे आप स्लैब इंसर्ट करेंगे तो ये ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाता है यहाँ पर। अगर आप स्लैब डालते हैं तो, अगर आपने स्लैब डाल दिया यहाँ पर तो ठीक है, अगर दोनों में डाल दिया तो वो डिपेंड करेगा कि किधर शिफ्ट करेगा, वो डिपेंड करेगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे। मान लो अगर आपने बोला कि म्यू वन है, तो अगर म्यू वन का वैल्यू ज़्यादा है किससे, म्यू टू से, तो ये ऊपर की तरफ शिफ्ट करेगा। बट मैं अब अभी बेसिक कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ, ठीक है। मान लीजिए आपने यहाँ पर सेकेंड वाले में अभी नहीं डाला है, ठीक है, स्लैब, तो यहाँ पर सेंट्रल मैक्सिमा पहले इधर था जब स्लैब नहीं था, तो अब स्लैब डालने के बाद सेंट्रल मैक्सिमा कहीं इधर शिफ्ट हो जाएगा ओ डैश पे, ओके। बट ये ऊपर की तरफ या फिर कहीं और शिफ्ट क्यों होता है, तो शिफ्ट होने का रीज़न है, देखिए अभी क्या है कि यहाँ पर स्पीड कम हो गया, यहाँ पर स्पीड कम हो गया ना स्लैब आने से, तो यहाँ पर लाइट का स्पीड कम हो गया, ठीक है। तो अगर मान लो यहीं पे इसको मीट करना होता तो नहीं मीट कर पाता, क्योंकि स्लैब यहाँ डाला आपने तो यहाँ पे स्पीड क्या हो जाएगा, थोड़ा स्लो हो जाएगा। तो स्पीड स्लो होने से S1 से जो स्पीड, जो लाइट आता है यहाँ पर वो थोड़ा लेट आता और S2 से पहले पहुँच जाता है ना, क्योंकि अगर यहाँ पर आपने डाला है मीडियम, ठीक है, तो S1 से लाइट थोड़ा लेट पहुंचेगा ना, इसमें स्पीड स्लो हो जाएगा, ओके। तो यहाँ पर लाइट लेट पहुंचेगा और S2 जल्दी पहुंच जाएगा, क्योंकि डिस्टेंस तो सेम ही है ना इस ओ पॉइंट के लिए, ठीक है। तो ओ पॉइंट के लिए अगर डिस्टेंस सेम है यहाँ पर, है ना, बट यहाँ पर स्पीड स्लो हो जाएगा, तो फिर ये लेट पहुंचने से क्या होगा कि इंटरफेरेंस नहीं कर पाएगा, है ना। इंटरफेरेंस के लिए सेम टाइम पहुंचना चाहिए, है ना। I hope आपको क्लियर हो गया होगा ये चीज़। तो इसीलिए क्या हुआ कि थोड़ा सा ये ऊपर शिफ्ट हो जाता है। ऊपर शिफ्ट होने से क्या होगा कि अब यहाँ पे टाइम ज़्यादा लग रहा है बट डिस्टेंस कम ट्रैवल करना पड़ रहा है और यहाँ पर डिस्टेंस ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ रहा है, ठीक है। तो ओवरऑल क्या हुआ, अगर यहाँ पर डिस्टेंस ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ रहा है इसको एस टू से एस टू ओ डैश, है ना, और यहाँ पर डिस्टेंस कम ट्रैवल करना पड़ रहा है बट टाइम ज़्यादा लग रहा है दिस मीडियम की वजह से, तो फिर दोनों के दोनों हो सकता है सेम टाइम में पहुँच रहे हो मे बी, है ना। दोनों के दोनों अगर सेम टाइम में पहुँच रहे होंगे तो वहाँ से फ़ायदा क्या होगा, बेनिफिट क्या मिलेगा हम लोगों को कि इंटरफेरेंस की पॉसिबिलिटीज़ वहाँ पर बन जाएँगी, ओके, इंटरफेरेंस की पॉसिबिलिटीज़ वहाँ पर बन जाएँगी, ठीक। तो अब मैंने समझाया था कि अगर दो, दोनों में डाल देते हैं हम लोग, मान लीजिए अगर यहाँ पर भी डाल देते हैं स्लैब, ओके, और यहाँ बोल देते हैं कि म्यू टू है, तो वो डिपेंड करेगा किसका वैल्यू ज़्यादा है। अगर म्यू वन का वैल्यू ज़्यादा है तो ऊपर शिफ्ट करेगा, अगर म्यू टू का वैल्यू ज़्यादा होगा तो यही ओ डैश यहाँ बन जाता यहाँ पर, अगर म्यू टू का वैल्यू ज़्यादा होता तो, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ आप हमेशा ध्यान रखें कि सेंट्रल, है ना, सेंट्रल फ्रिंज के लिए नेट पाथ डिफरेंस क्या होता है, ऑलवेज ज़ीरो होता है, ठीक है। तो अगर हम नॉर्मल आप देखोगे तो नॉर्मल ज्योमेट्रिकल पाथ में, नॉर्मल ज्योमेट्रिकल पाथ यहाँ पर आपको अगर याद हो तो ये थीटा एंगल बनता था, है ना, तो डी साइन थीटा, ओके, मतलब कंपोनेंट अगर ब्रेक करके, तो अगर नेट पाथ डिफरेंस जीरो होने का मतलब ये हुआ कि जो ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस है, है ना, यहाँ पर टी, ओके, दोनों का थिकनेस सेम है दोनों स्लैब का, ठीक, वो optical path difference D sine theta के बराबर आता था, ठीक है। और डी साइन थीटा आप अगर वाई डी एस सी पढ़े होंगे तो आपको मालूम होगा कि ये, ये जो है ना पाथ डिफरेंस यहाँ से यहाँ तक का जो एक्स्ट्रा वो डी साइन थीटा आता है। खैर चलिए, ये तो पूरा डेरिवेशन की बात हो गई, तो मैं आपको यहाँ पर फाइनली समझाता हूँ अब फॉर्मूला वगैरह मतलब आ गया मतलब। तो अब मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो शिफ्टिंग हो रहा है ना, ये एग्जैक्टली आता कितना है, ठीक है। तो उस शिफ्टिंग को मैं यहाँ पर एक्स एज्यूम कर लेता हूँ, ठीक है। मान लो एक्स शिफ्ट हुआ है तो एक्स इज इक्वल टू ये जो आता है mu one minus mu two into D. अब ये फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा, नहीं तो पूरा डेरिवेशन करना पड़ेगा, तो और लेंदी हो जाएगा ये काफ़ी, ठीक है। और यहाँ पे आ जाएगा डी अपॉन स्मॉल डी, ये शिफ्ट होता है, ठीक है। तो अब यहाँ से म्यू का वैल्यू कितना दिया हुआ देख लें एक बार, तो mu one minus mu two, तो म्यू वन कितना दिया हुआ है वन पॉइंट फाइव फाइव है ना, एक मतलब वन पॉइंट फाइव फाइव है और एक वन पॉइंट फाइव वन है, ओके। तो यहाँ पर हम लोग पुट करेंगे one point five five minus one point five one into T, तो टी कितना है zero point one M M, तो zero point one M M into, अभी जो डी बाई डी है ना इसको अभी आप रहने दीजिए ऐसे ही, ठीक है ना, ये डी बाई डी को छोड़ दीजिए। अब यहाँ से देखिए तो ये zero point one into ten to power minus three मतलब कितना हुआ, ten to power minus four, और यहाँ से, यहाँ से ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर और ये ten to the power minus four, that is कितना आएगा फोर इंटू, और ये डी बाई डी रहेगा एज इट इज, तो four into ten to the power minus six into D by D, ठीक है। तो ये इतना आ जाएगा हम लोगों के पास एक्स, ओके। अब ये एक्स हम लोगों को मालूम हो गया, ठीक। तो अब यहाँ से मतलब कितना शिफ्ट करेगा ये मालूम हो गया है ना, बट अब कितने नंबर ऑफ फ्रिंजेस शिफ्ट होंगे, नंबर ऑफ फ्रिंजेस शिफ्टेड, तो इसके लिए क्या होता है कि सिंपल जो डिस्टेंस का, जो फॉर्मूला होता था, मतलब जो फ्रिंजेस का डिस्टेंस का जो फॉर्मूला होता था ना, y is equal to N into lambda into D by D, ठीक है, समझ में आया। इसी चीज को इक्वेट, इक्वेट किया जाता है, क्योंकि देखिए अगर यहाँ पे इसका फर्स्ट, फर्स्ट अगर डार्क यहाँ पे था ना और फर्स्ट ब्राइट अगर इधर था तो ये एकदम इक्वली शिफ्ट करेगा, मतलब फर्स्ट फिर ब्राइट यहाँ शिफ्ट कर जाएगा और फर्स्ट डार्क इधर शिफ्ट कर जाएगा। मतलब अगर हम बात करें तो फर्स्ट डार्क भी एक्स डिस्टेंस शिफ्ट करेगा और फर्स्ट ब्राइट भी एक्स डिस्टेंस ही शिफ्ट करता है, ठीक है। तो इसीलिए क्या होता है कि इसको इक्वल करना पड़ता है, है ना, तो एक्स को। तो अब यहाँ से मतलब ये एन इंटू लैम्डा कितना दिया हुआ है, फोर थाउजेंड एंगस्ट्रॉम, तो इसको रखिए इंटू डी बाई डी, और यहाँ से हम लोगों को ये मालूम है कि एक्स कितना है, four into ten to the power minus six into D by D, तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये थ्री जीरो कैंसिल होकर ten to the power minus seven आएगा, ये कैंसिल होकर के, और ये फोर से फोर भी कैंसिल, एक यहाँ पड़ेगा ten to the power minus one, तो N into ten to the power minus one is equal to one, then N is equal to कितना, टेन, ठीक है। तो एन का वैल्यू कितना आएगा, टेन आएगा, ओके। तो यहाँ पर जो नंबर ऑफ फ्रिंजेस शिफ्ट होंगे वो कितने हो जाएंगे, टेन, ओके।